हेलो दोस्तों, AZ ELECTRICAL WORKS YouTube channel में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग सीखेंगे हम लोग का जो सात वायर वाला टाइमर होता है इसका कनेक्शन किस तरह से हम लोग प्रॉपरली Washing Machine में करेंगे, आज Step By Step दिखाएंगे। देखिए हम लोगों को जो वॉश टाइमर होता है, ठीक है, इस सेमी ऑटोमेटिक Washing Machine का ये जो वॉश टाइमर होता है, ये wash timer different different wire का आता है। कभी आता है पाँच वायर, कभी छः वायर, कभी सात वायर, कभी आठ वायर, इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट टाइप का टाइप का वायर में आता है, ठीक है। तो इसका कनेक्शन करने में भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, ठीक है। तो दोस्तों आज जो है सात वायर का कनेक्शन करके दिखाएंगे और आप लोग कमेंट करेंगे कि कितना Wire Timer का कनेक्शन चाहिए, तो हम वो भी बना देंगे और जो कमेंट करेगा उसका नाम भी उसमें बताएंगे, ठीक है, उस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो, तो दोस्तों ये हमें देख सकते हैं कि ये एक सात वायर वाला टाइमर है। दोस्तों टाइमर का कनेक्शन करने से पहले हम एक ही बात बताना चाहूँगा, ये टाइमर का जो ये कलर कोड है, ये जो वायर का कलर है, देखिए ये येलो वायर है, ये ब्लू वायर है, ये ग्रे वायर है, ठीक है, ये रेड वायर है, ये ब्राउन वायर है। इस तरह से ये जो कलर कोड है, ये कलर कोड देख के आपको कभी भी जो है टाइमर का कनेक्शन नहीं सीखना है। देखिए ये जो सात वायर वाला टाइमर अभी दिख रहा है ना इधर, जो इसका जो कलर है ये येलो वायर है, तो यह में दूसरा टाइमर में दूसरा वायर हो सकता है, ठीक है। तो कलर कोडिंग देख के आपको कभी भी वायर टाइमर का कनेक्शन नहीं सीखना है। आपको जिस तरह से बताएंगे, जिस ट्रिक से बताएंगे, उस ट्रिक से सीखिए, कभी नहीं भूलेंगे और आसानी से कोई भी टाइमर होने दीजिए, सात वायर वाला टाइमर, उसको कनेक्शन आप कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों एक ही रिक्वेस्ट रहेगा, वीडियो के लिए लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल में तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर करके रखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख, देख सकते हैं दोस्तों सात वायर वाला टाइमर है। तो सात वायर वाला टाइमर आप देखेंगे तो इस तरह से एक साइड में तीन वायर बाहर निकल के आएगा, एक साइड में इस तरह से चार वायर बाहर निकल के आएगा। कुल मिला करके इस साइड में तीन, इस साइड इस साइड में चार, कुल मिला करके सात वायर, ठीक है। तो सात वायर में से ये जो जिस साइड में तीन वायर है इसका कनेक्शन सबसे पहले देखते हैं, इसका कनेक्शन कहाँ से कहाँ जाएगा, ये तीन वायर, ठीक है। तो ये तीन वायर जिस साइड में होएगा, इसका जो मिडिल वायर है, इसका जो मिडिल वायर है, ये मिडिल वायर लेकर के आपको कहाँ जोड़ना है, ये मिडिल वायर लेकर के आपको फेस में जोड़ना है, ठीक है। फेस कौन सा फेस, देखिए मेन सप्लाई का फेस में जोड़ना है। मेन सप्लाई का फेस क्या है, देखिए ये जो थ्री पिन टॉप है, देखिए ये थ्री पिन टॉप है, ये थ्री पिन टॉप से टू ट्वेंटी सप्लाई हम लोग को Washing Machine का अंदर में जाएगा और तब जाकर के ना Washing Machine चलेगा। टू ट्वेंटी सप्लाई ये थ्री पिन टॉप से ही दिया जाता है। तो ये थ्री पिन टॉप से तीन वायर बाहर निकलता है, एक फेस, एक न्यूट्रल, एक आठ तीन। तो आठ तीन का वायर जो है वो बॉडी में लगता है, जो फेस होता है और न्यूट्रल होता है वो Washing Machine का अंदर में जाता है टू ट्वेंटी सप्लाई लेकर के, ठीक है। तो दोस्तों ये जो फेस वायर है, ये फेस वायर में ये जो मिडिल वाला वायर है, ठीक है, जिस साइड में ये तीन वायर है ना, तीन वायर जिस साइड में है, इसका जो मिडिल वाला वायर है ये फेस का वायर है, यानी कि ये मेन तार होता है, ठीक है, मेन तार। तो टाइमर में फेस सप्लाई दिया जाता है, तो ये जो मिडिल वाला वायर है ये फेस का वायर हो ठीक है। तो ये वायर लेकर के आपको मेन सप्लाई का फेस में जोड़ देना है, ठीक है। मिडिल वाला वायर हो चुका है। अभी दोस्तों बात करते हैं, देखिए मिडिल वाला वायर है और मिडिल वाला वायर का देखिए इस साइड में एक वायर है, इस साइड में एक वायर है। तो इस तरह टाइमर को सीधा आप पकड़ेंगे तो देखिए ये मिडिल वाला वायर का ये साइड का वायर होगा राइट साइड वायर, ठीक है। ये राइट साइड का वायर, मिडिल का राइट साइड वायर, तो ये मिडिल का राइट साइड वायर आप देखेंगे तो इसमें एक पिन लगा हुआ आपको देखने को मिलेगा। चाहे वायर का जो कलर कोड है अलग अलग हो सकता है, लेकिन ये वायर में एक पिन आपको इस तरह से थिम्बल आपको लगा हुआ देखने को मिलेगा। तो ये वायर कहाँ लगेगा? ये वायर दोस्तों वाटर सिलेक्टर का वायर है। वाटर सिलेक्टर क्या है? देखिए वाटर सिलेक्टर जो इस तरह से रहेगा Washing Machine में वाटर सिलेक्टर, ठीक है। तो वाटर सिलेक्टर में आपको तीन पिने देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ में दो पिने, नीचे में दो पिने, एक टॉप में ऊपर में एक पिने आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये टॉप में जो पिन होता है दोस्तों इसमें आपको लगाना है ये वायर, ठीक है। इसमें ये लगा देना है ये वायर, ठीक है, हो चुका है। अभी दोस्तों देखिए ये जो मिडिल वाला वायर है इसका राइट साइड का वायर ये वाटर सिलेक्टर में लगा दिया, देखिए वाटर सिलेक्टर में लगा दिया। अभी दोस्तों ये मिडिल वाला वायर का ये लेफ्ट साइड का वायर, ठीक है, ये राइट साइड का वायर, ये लेफ्ट साइड का वायर। तो ये लेफ्ट साइड का वायर कहाँ लगेगा? देखिए ये जो लेफ्ट साइड का वायर है दोस्तों ये बाजार में लगेगा। बाजार क्या है? देखिए हम लोग का बाजार इस तरह से होता है, आ, दूसरा टाइप का बाजार आपको देखने को मिलेगा, डिफरेंट डिफरेंट टाइप बाजार होता है। लेकिन बाजार क्या, बाजार का काम क्या होता है? देखिए हम लोग का जो वॉश टाइमर है उसको घुमा के अगर पंद्रह मिनट तीस मिनट वॉश के लिए सिलेक्ट करके रखते हैं, जब 15 मिनट 30 मिनट वॉश का काम कंप्लीट हो जाता है तो Washing Machine का अंदर से एक साउंड आता है, जो वो साउंड जो आता है ये बजर से आता है, ठीक है। तो ये होता है बजर। तो ये वायर लेकर के आपको बजर का एक पिने में लगा देना है, ठीक है। और एक पिन आप बोलेंगे एक पिन में क्या लगाएंगे, तो एक पिन में ऑलरेडी ऑलरेडी एक पिन में सप्लाई दिया हुआ रहेगा Washing Machine का, चाहे वो न्यूट्रल सप्लाई हो सकता है चाहे फेस सप्लाई हो सकता है, एक पिन में ऑलरेडी एक सप्लाई दिया हुआ रहेगा। तो ये तो ये वायर बजर का हो चुका है। और एक बार तीन वायर का बता देते हैं। देखिए ये जो मिडिल वायर है ये मेन सप्लाई का फेस में जाएगा और इसका जो राइट साइड वायर है ये किस में लगेगा, ये वाटर सिलेक्टर का ऊपर वाला जो टॉप वाला जो पिन होता है, ये टॉप देखिए ये जो टॉप वाला पिन होता है वाटर सिलेक्टर का, ये वाटर सिलेक्टर का टॉप वाला पिन में आपको लगा देना है, ठीक है। ये मेन होता है, मेन वाटर सिलेक्टर का मेन होता है, ठीक है, इसमें लगा देना है। दोस्तों जो लेफ्ट साइड का वायर है ये अभी बताया ये कहाँ में लगेगा, ये बाजार में लगेगा, ठीक है। तो ये एक साइड का तीन वायर का कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। वायर का कनेक्शन कलर कोड अलग अलग हो सकता है, लेकिन जो कनेक्शन बताया वो इस तरह से आपको करना है, ठीक है, प्रॉपरली हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक साइड में इस तरह से चार वायर बाहर निकल के आएगा। तो चार वायर में से देखिए चार वायर में आपको इस तरह एक किनारा का दो वायर में देखिए सीधा करके पकड़ेंगे ये जो है टाइमर को, तो ये किनारा का दो वायर, यहाँ में कलर कोड अलग अलग हो सकते हैं, बार बार करके बोल रहा हूँ। तो ये किनारा का दो जो वायर है, ये दो वायर में आपको इस तरह से दो पिने देखने को मिलेगा। देखिए ये जो दो वायर है, ये दो, ये जो किनारा का दो वायर है, ये दो वायर में आपको दो पिन इस तरह से देखने को मिलेगा लगा हुआ। तो ये दो पिन कहाँ जोड़ेंगे, देखिए ये दो पिन आपको वाटर सिलेक्टर में जोड़ना है। देखिए वाटर सिलेक्टर में अभी एक वायर जोड़ा जोड़ा हूँ और देखिए दो पिन इसमें बचा है, तो ये दो तार ले करके वाटर सिलेक्टर का ये दो पिने में इस तरह से लगा देना है। ये वाटर सिलेक्टर का वायर होता है, ठीक है।
लगा दिया। अभी दोस्तों बचा है कितना वायर, देखिए ये दो वायर तो वाटर सिलेक्ट करके वाटर सिलेक्टर में लगा दिए, ये किनारा का दो वायर। अभी बचा दोस्तों ये दो वायर, ठीक है। ये दो वायर सबसे लंबा आपको देखने को मिलेगा। देखिए ये दो वायर सबसे लंबा देखने को मिलेगा। तो ये दो वायर कौन सा वायर है? ये दो वायर होता है दोस्तों रनिंग स्टार्टिंग वायर। तो रनिंग स्टार्टिंग वायर किसमें लगता है? रनिंग स्टार्टिंग वायर दोस्तों कैपेसिटर में लगता है, ठीक है। कैपेसिटर देखिए हम लोग का जो Washing Machine का कैपेसिटर होता है ये एक ही कैपेसिटर होता है, लेकिन इसका अंदर में दो कैपेसिटर दिया हुआ रहता है। एक हाई रेंज वाला कैपेसिटर रहता है, एक लो रेंज वाला कैपेसिटर रहता है। जो हाई रेंज वाला कैपेसिटर होता है वो वॉश मोटर के लिए यूज होता है, ठीक है। तो यह में देख सकते हैं कि ये 9.5 वाला एक कैपेसिटर है और से वाला एक कैपेसिटर है, ठीक है। तो यह में और एक कैपेसिटर है आपको दिखाते हैं, तो देख सकते हैं यह में 11 एक कैपेसिटर है, यह में 6 एक कैपेसिटर है। तो हाई रेंज वाला जो कैपेसिटर होता है वो वॉश मोटर के लिए यूज होता है। तो हम लोग वॉश मोटर का Wire Timer का कनेक्शन कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसीलिए ये जो दो वायर होता है दोस्तों ये रनिंग स्टार्टिंग का वायर होता है। और रनिंग स्टार्टिंग वायर जहाँ में Washing Machine का मोटर का रनिंग स्टार्टिंग लगता है वो लगता है कैपेसिटर में, और वही जगह में आपको ये जो दो वायर है ये दो वायर लगाना है, ठीक है। हाई रेंज वाला कैपेसिटर जहाँ में लगा हुआ होएगा, ठीक है। तो ये दो वायर होता है रनिंग स्टार्टिंग यानी कि कैपेसिटर की वायर, और जो एक किनारा का दो वायर होता है ये वाटर सिलेक्टर का वायर। तो इस तरह से आपको कनेक्शन करना है, प्रॉपरली कनेक्शन हो जाएगा सात वायर का। तो दोस्तों हम आशा करते हैं ये वीडियो में आपको बहुत कुछ जानकारी मिला है। तो दोस्तों वीडियो में जानकारी मिला प्लीज़ वीडियो के लिए लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल में तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।